इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं whatsapp business पर video call nahi ho raha hai, कैसे ठीक करें। अगर दोस्तों आपके whatsapp business में जो है video call नहीं कर पा रहा है, जैसे ही आप यहां पर जो है video call करने जा रहे हैं किसी को भी, तो कुछ इस तरीके का जो है एरर आ जाता है आपके सामने। यहाँ पर लिखा हुआ है to video call allow WhatsApp access to your microphone and your camera. तो अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हो रहा है या फिर कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है, video call नहीं हो पा रहा है, इधर से आप कितना भी ट्राई कर रहे हैं फिर भी नहीं हो रहा है, तो इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसका सोल्यूशन बताने वाला हूँ। तो वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखिएगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो whatsapp business में video call nahi ho raha hai, इसको ठीक करना बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल तरीका है जिसकी मदद से आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन के सेटिंग में आना होगा, ठीक है। फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको जो है थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे आना है और भी नीचे आना है, और यहाँ पर आपको एक ऑप्शंस देखने को मिल जाएगा ऐप मैनेजमेंट का, या फिर आपको जो है ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको सिंपली इस ऐप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ढेर सारा ऐप आ जाता है, जहाँ पे आपको जो है अपने whatsapp business ऐप को ढूंढना है, ठीक है। अगर गाइज आपको यहाँ पे whatsapp business नहीं मिलता है तो सिंपली सर्च वाला ऑप्शन भी मिलता है, तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा और आप अपने whatsapp business का जो है यहाँ पर नाम सर्च कीजिएगा। तो ये रहा whatsapp business आ गया, ठीक है। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है, तो कुछ इस तरीके का जो है इंटरफेस में आप चले आइएगा। अगर आप लोगों को जो है ये इंटरफेस वहाँ से नहीं मिलता है तो मैं आपको जो है दूसरा तरीका बताता हूँ। इसके लिए आपको शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ। सिंपली आप यहाँ पर जो है इस आपको whatsapp business पे थोड़ा देर लॉन्ग प्रेस करना है, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे आई का बटन मिल जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। सिंपली आपको इस आई वाले बटन पे क्लिक करना है। आई के बटन पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। सेम यहाँ पर जो है इंटरफेस आ गया वही वाला, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब आपको सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर नोटिफिकेशन पे क्लिक करके इसको अलाउ कर देना है। अगर ये बंद है कुछ इस तरीके से तो इसको आप चालू कीजिए, फिर यहाँ से बैक आइए। इसके बाद आपको यहाँ पे परमिशन का बटन मिलेगा, इस पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं जितना भी परमिशन दिख रहा है ना सबको अलाउ कर देना है कुछ इस तरीके से। क्लिक कीजिए, अलाउ पे क्लिक कीजिए और फिर यहाँ से बैक आ जाइए। इसी तरीके से आपको सबको यहाँ पे अलाउ करना है, इस तरीके से allow only while using the app, इस पे क्लिक करके फिर यहाँ से आपको बैक आना है, ठीक है। सारे परमिशन को अलाउ कर देना है, जितना भी परमिशन है सबको इस तरीके से जो है आपको यहाँ पर अलाउ कर देना है, ठीक है। यहाँ पर सबको अलाउ कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने सबको अलाउ कर दिया है, आप जैसे कि देख सकते हैं आपको भी इसी तरीके से कर देना है। फिर यहाँ पर आपको नीचे आना है, ठीक है। नीचे आने के बाद आपको स्टोरेज वाला एक बटन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जो है क्लियर कैच का एक बटन मिलेगा या फिर इस साइड होगा, सिंपली इस पर क्लिक करना है तो आपका जो है क्लियर कैच यहाँ पर हो जाएगा। याद रहे दोस्तों आपको जो है क्लियर ऑल डाटा नहीं करना है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे कर दिया है। इसके बाद आपको सिंपली इसे कट करना है और अब अपने whatsapp business को ओपन कीजिएगा, ठीक है। एक बार अपने इंटरनेट को चेक कर लीजिएगा, क्योंकि कभी-कभार क्या होता है इंटरनेट के प्रॉब्लम के कारण जो है यहाँ पर हम किसी को video call नहीं कर पाते, ठीक है।
तो आपको वो भी चेक कर लेना है। इसके बाद आप यहाँ पर किसी को भी video call कीजिए, जैसे कि यहाँ पर मैं एक मेरा फ्रेंड है, सिंपली मैं यहाँ पर अगर इसको जो है यहाँ पर मैं video call करूँगा ना तो ये बहुत ही जल्दी हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैंने क्लिक किया एंड यहाँ से जो है मैं video call पर क्लिक किया एंड कॉल पर क्लिक किया और यहाँ पर आप देख सकते हैं वो जो है यहाँ पर प्रॉब्लम ख़त्म हो गया, जैसे कि आप देख सकते हैं। एंड इसी तरीके से जो है आप यहाँ पर जो है इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।